नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। आ गया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज। अब Tiger 3 में पठान की किस तरीके की entry होने वाली है, इस पर एक बहुत बड़ी अपडेट मुझे पता चली है। जी हां, इनसाइड सोर्सेस के थ्रू मुझे बात पता चली है, तो चलिए बात कर लेते हैं। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। मेरा दूसरा नया चैनल राहुल भोज कॉमेडी है, कमेंट सेक्शन में लिंक भी पेस्ट कर दिया है, जाओ यारो जाकर वहां पे ढेर सारा प्यार बरसा दो। अब सबसे महत्वपूर्ण बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात यह है कि जवान के अंदर हमने शाहरुख साहब के जो लुक को देखा था, जिस तरीके से अप्रिशिएट किया था, क्या उतना ही जस्टिस पठान, अ, यहां पर दे पाएंगे, Tiger 3 के अंदर दे पाएंगे? यानी कि Tiger 3 के अंदर उनके लुक से लेकर उनकी सारी चीजें क्या वैसे जम पाएंगी? तो दोस्तों इनसाइड सोर्सेस की तरफ से खबर पता चली है। जी हां, आप लोगों को बताना चाहता हूं कि इनसाइड सोर्सेस की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट पता चली है कि Tiger 3 में जब टाइगर होगा हताश, निराश, जब वो पूरी तरीके से सारी चीजों पर से विश्वास उठ चुका होगा उसका, उस वक्त होगी पठान की entry. पठान में क्या हुआ था? सेकेंड हाफ में हुआ था, अगर आपको याद होगा दोस्तों, तो जिस तरीके से, अ, पठान को ले जाया जाता है, फ-, फर्स्ट हाफ सेकेंड हाफ में भूल गया एग्जैक्टली, तो जिस तरीके से ले जा रहे होते हैं, फिर उसके बाद वो आते हैं, फिर उसके बाद वो हंगामा करते हैं, आपने देखा ही होगा राइट, वो पूरा पूरा सीक्वेंस ट्रेन वाला। तो ऐसा ही कुछ होने वाला है Tiger 3 के अंदर। Tiger 3 के अंदर पठान किस तरीके से फिट होगा आपको बता दूं तो वो फर्स्ट हाफ में ही दिखा दिया जाएगा। जी हां, शाहरुख साहब को फर्स्ट हाफ में ही दिखा दिया जाएगा, जहां पे मतलब कि फैंस को फुल ऑन एंटरटेनमेंट का डोज देने के लिए, फुल ऑन एक्साइटमेंट का डोज देने के लिए फैंस को जो है पहले ही दे दिया जाएगा शाहरुख खान साहब का वो फुल डोज। फर्स्ट हाफ में पठान की entry हो जाएगी टाइगर को बचाते हुए और टाइगर के साथ मुश्किलों का सामना करते हुए बेसिकली। जी हां, तो ये तो है, ये तो बात है और ऐसा हो रहा है। अब देखते हैं कि उसमें किस तरीके से, बाय the way आपको बता दूं तो काफी सारे एक्शन सीक्वेंस होंगे, जेल के अंदर का पूरा सेटअप है जिसकी शूटिंग फिल्म सिटी मुंबई में और साथ ही साथ यशराज स्टूडियोज में की गई है। और अगर आपको याद होगा तो इसी साल जब जवान पठान रिलीज हुई थी उसके 2 महीने बाद, मतलब मार्च अप्रैल के आसपास जो है ये शूटिंग कर ली गई है। अब तो वो सीन्स एडिट भी कर दिए गए होंगे। तो यहां पर जिस तरीके से पठान की entry होने वाली है वो बवाल होने वाली है और उसी बवाल को लेकर आएंगे Tiger 3। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं, waiting for that. What is your expectations जरूर बताएं। चलता हूं यारो, अपना ख्याल रखें।